नमस्कार आप सभी का एक्षेश स्वारत हैं हमारे पौराणिक कथा यूट्यूब चैनल पर सीता का नहीं छाया सीता का हरण किया था रावन ने जानिये को थी छाया सिता वेदवती नाम की एक कण्या थी जो भर्वान विश्णों की तरपस्या कर रही थी रावन जब्रन उसको अपनी पत्नी बनाना चाहता था वेदवती ने योग क्रियाद्वारा अपने शरीर को भस्म कर दिया और रावन को श्राब दिया मिरे ही द्वारा तेरा संहार होगा तुझे मारने के हित में अवतार हमारा होगा अग्निदेव ने विद्वति की आत्मा को अपनी तन में समाहित कर लिया एक दिन पंटवटी में मारीच नामक राक्षस का बढ़ करने के लिए भगवान राम आश्रम से बाहर चलेगे सीता जी के कठोर बचन सुनके लक्षमन जी भी राम जी के पीछे पीछे चलेगे तत्पशाज राक्षस रावन सीता को हर ले जाने के लिए आश्रम के समेप आया उस समय अग्निदेव भगवान राम के अग्नि होत्र ब्रह में विद्धमान थे अग्निदेव ने रावन के चैश्टा जानली और असली सीता को साथ में लेकर पाताल लोग अपनी पत्नी स्वाह के पास चलेगे और सीता जी को स्वाह की देखरेक में सौप कर लोटाई अगनी देव ने विद्वती की आत्मा को अपने तन से अलग करके सीता के समान रूप वाली बना दिया और परणशाला में सीता जी के स्थान पर उसे बिठा दिया रावण ने उसी का अपहरण करके लंका में लाबिठाया तदंतर रावन के मारे जाने पर अगनी परिक्षा के समय उसी विद्वती ने अगनी में प्रवेश किया। उस समय अगनी देव ने स्वाह के समीप सुरक्षित जन कनंधनी सीता रूपा लक्ष्मी को लाकर पुन श्री राम जी को सौप्रिया और विद्वती रुपी छाया स सीता के आपने तन में सभाहिप कर लिया तब सीता जी ने बगवान राम से कहा प्रभू इस विद्वती ने बड़े दुख सही है ये आपको पति रूप में पाना चाहती है इसलिए आप इसे अंगी कार कीजिए बगवान राम ने कहा समय आने पर मैंसे पत्नी रूप में जर राजा ने देखा फित्वी से कण्या प्रकट हुई है जो कमल की शया पर सोई हुई है सोने की पुतली सीशोभा पारही है राजा ने उसे गोध में उठा लिया और ये मेरी पुत्रि है ऐसा बार-बार कहते हुए महल की ओर चल दिये तभी आकाश बानी हुई राजन वास् कन्या युवा हुई कन्या का विवाह विंकटा चलनेवासी श्रीहरी से हुआ ये वही वेदवती छाया रुपी सीता है जिसे संसार पदमावती पदमाल्या के नाम से जानते समस्ति व्रत कथाओं को सुनने के लिए आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और हमारे नई व्रत कथा का नोटिफिकेशन पाने के लिए बिल आइकन दबाना न भूले